देखिए बच्चों, AAPSIR के क्लास में स्वागत है। एनसीईआरटी फिजिक्स जो सिक्स टू एट लेवल का एनसीईआरटी का एक एक लाइन कवर करके आपको बताया जाता है कि किसी भी एग्जाम में फिजिक्स का क्वेश्चन है तो छूटे नहीं। तो आज का कलर है बच्चों, आज का जो कलर पूछता है वो आपको कारण देकर के पूछता है। जैसे कि कहता है कि <clears throat> जब आप सीडी का कैसेट डीवीडी का पहले देखे होंगे, गोल जो होता है, जब उसको लाइट में ले जाते हैं ऐसे करते हैं तो पूरा लाइट चमकता है, उसमें कलर दिखाई देते हैं। या पूछता है तो ये किसके कारण होता है, पूछ देगा विवर्तन, अपवर्तन, परावर्तन, व्यतिकरण, इंटरफेरेंस, diffraction, डिस्पर्सन, ऐसे आपको ऑप्शन देगा। तो आज का टॉपिक है बच्चों हम लोगों का विवर्तन। क्या है बच्चों? diffraction. diffraction पढ़ेंगे। diffraction एक टॉपिक होता है, diffraction. diffraction मीन्स बच्चों diffraction, diffraction का मतलब diffraction, diffraction मीन्स विवर्तन। विवर्तन। अब विवर्तन कब टिक लगाना है पेपर पर, पहले तो वो विवर्तन पढ़ेंगे कि आखिर कौन सा क्वेश्चन आ जाए तो आपको विवर्तन पर टिक लगाना है, diffraction पर। जैसे इंटरफेरेंस पढ़े थे पीछे, इंटर रिफ्लेक्शन पढ़े हैं, रिफ्लेक्शन पढ़े हैं, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन पढ़े हैं, पूरा प्लेलिस्ट में पढ़ा हुआ है कि कब टिक लगाना है और कैसे क्वेश्चन आते हैं, आज तक कितना आया है कि इससे बाहर ना आया है। तो विवर्तन क्या होता है कि विवर्तन किससे कहते हैं, इससे पहले जानते हैं कि विवर्तन आप कब टिक लगाना है। कोई क्वेश्चन आपके सामने दे दे तो कब विवर्तन पर टिक। तो देखिए बच्चों, जो क्वेश्चन जो इसके होते हैं ना फेमस होते हैं, जो हर एग्जाम में आए हैं आज तक, दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला, सीडी या डीवीडी के कलरफुल चमकना, या धूप में ले जाते हैं तो कलरफुल चमकते हैं, या डीवीडी को जब लाइट के सामने कैसेट को, डीवीडी या सीडी के कैसेट को जब धूप के सामने, सनलाइट के सामने ले जाते हैं, प्रकाश में ले जाते हैं, तो उसमें रंगीन कलर सा चमकता है। ये किसके कारण होता है? तो आपको टिक लगाना है विवर्तन। दूसरा देखे होंगे आप, जब सीडी का गोल गोल जो कैसेट आता था ना डीवीडी का पहले, अब तो ब्लूटूथ सब नया टेक्नोलॉजी आ गया है, कोई डीवीडी सीडी का कैसेट बजाता ही नहीं है, सब चिप्स में भर लीजिए और पिक्चर भी हो जाता है। तो वो ऐसे जब धूप में घुमाते थे तो रंगीन होता है। दूसरा होलोग्राम, होलोग्राम का कलर किसके कारण चमकता है? होलोग्राम में कलर चमकना, होलोग्राम का चमकना किस कारण से होता है? तो विवर्तन, diffraction आंसर लगाएंगे। अब होलोग्राम क्या होता है? देखिए होलोग्राम आप देखे होंगे किताब के ऊपर एक चिकना चमकता हुआ प्लास्टिक के जैसा एक स्टिकर रहता है, होलोग्राम। हर बुक, हर प्रकाशन का अपना अपना होता है, अपना अपना होता है। तो लिखा रहता है कृपया इस प्रकाशन की किताब खरीदने के पहले इसका होलोग्राम देखकर खरीदें। होलोग्राम, तो वो जो होलोग्राम होता है बच्चों, उसके चमकने का कारण क्या होता है? तो विवर्तन। ये दो एग्जाम्पल जब भी पूछे ना, सीडी और डीवीडी के कैसेट का चमकना या होलोग्राम जो होता है किताब के ऊपर उसको चमकना, तो आपको लगाना है विवर्तन। अब विवर्तन होता क्या है, देखिए विवर्तन होता क्या है? तो विवर्तन होता क्या है कि इसकी डेफिनेशन क्या है। अब देखिए एक और है कि अगर diffraction ऑप्शन में न मिले, मान लीजिए ये दोनों एग्जांपल दे दिया, सीडी वाला, डीवीडी वाला कलर का या चमकने का, और दूसरा दे दिया होलोग्राम का, और वो ऑप्शन नहीं है, तो आपको लगाना है रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन पर टिक लगा के आ जाइएगा अगर ऑप्शन में नहीं रहेगा। अपवर्तन, अपवर्तन, अपवर्तन पर टिक लगाकर आ जाना है। अब दूसरा बात होता है कि आखिर विवर्तन diffraction कहते किसे हैं। तो देखिए जब स्लिट से लाइट जाती है ना, किसी स्लिट से लाइट, सन से लाइट आई, सन से लाइट आ रही है, जब किसी छिद्र से स्लिट से गुजरने के बाद वो क्या होती है कि अब मुड़ जाती है, घूम जाती है, बेंड हो जाती है, इसी घटना को diffraction कहते हैं। अर्थात सिंपल भाषा में प्रकाश की किरण का किसी छिद्र से गुजरने के बाद मुड़ जाने की घटना को विवर्तन कहते हैं, विवर्तन कहते हैं। जब सन की लाइट आई किसी स्लिट से या किसी छिद्र से गुजरी और अपने मार्ग से भटक गई, माने मुड़ गई, बेंड हो गई, तो इस घटना को क्या कहते हैं बच्चों? विवर्तन कहते हैं। तो आप लिख सकते हैं कि क्या लिखेंगे कि the bending of light round the obstacle or through slit is called diffraction. The bending of light round the obstacle or through slit is called diffraction. प्रकाश का किसी अवरोध के चारों तरफ मुड़ जाना या प्रकाश का किसी अवरोध के चारों तरफ मुड़ जाना या किसी छिद्र से गुजरते समय मुड़ जाना विवर्तन कहलाता है। और लिख लीजिएगा कि <clears throat> जो पूछता है कलर्स इन सीडी और डीवीडी, सीडी और डीवीडी के जो गोल कैसेट आते हैं उसमें लाइट के सामने ले जाने पर चमकना विवर्तन का एग्जाम्पल है। और किताब के ऊपर जो स्टिकर रंग बिरंग दिखाई देते हैं, colours in hologram, colours in hologram, hologram चमकता है विवर्तन के कारण। इतना समझ गए, ये क्वेश्चन बनता है विवर्तन से। और विवर्तन की कंडीशन पूछता है कि कंडीशन क्या होना चाहिए। आपको पूछेगा कि कंडीशन क्या होना चाहिए, तो इसकी शर्त आखिर कभी नहीं होगा। देखिए बच्चों ये जो है ना कभी नहीं होगा, ये जो विवर्तन की घटना है ये नहीं कि कभी हो जाएगी। जैसे ये छिद्र है तो छिद्र यहाँ स्लिट है कोई, और लाइट यहाँ सनलाइट आ रही है, सनलाइट यहाँ से आ रही है, तो सनलाइट आ रही है तो यहाँ से आने के बाद ये मुड़ जाएगी, तो विवर्तन होता है। तो ये विवर्तन हमेशा नहीं होगा, इसका कंडीशन भी है, शर्त है कि कब होगा, तो ये कंडीशन भी पूछता है। और इस परिभाषा से क्वेश्चन पूछ देगा। कैसे पूछेगा कि जब लाइट छिद्र से गुजरती है या स्लिट से थ्रू होती है तो उस अपने मार्ग से मुड़ जाती है, यह क्या है? अपवर्तन, परावर्तन, विवर्तन, व्यतिकरण। तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछते हैं डेफिनेशन से, तो आपको ये दिमाग में रखना है। अगला जो कंसेप्ट बनता है कि यहां से अगर लाइट गई, यहां से लाइट गई, अब ये तो मुड़ गई, स्लिट से जब गुजरती है तो क्या हो जाती है बच्चों, मुड़ जाती है। तो इसका कंडीशन क्या है, तो देखिए जो लाइट आ रही ना उसका वेवलेंथ, जो लाइट आ रही है बच्चों उसका वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य, जो इस स्लिट की चौड़ाई है मान लीजिए डी, कुछ ना कुछ चौड़ाई होगी डी, विड्थ जो है स्लिट का विड्थ माने छिद्र की चौड़ाई, और ये जो वेवलेंथ होता है वेवलेंथ से कम होना चाहिए, वेवलेंथ से कम होना चाहिए। वेवलेंथ से क्या होना चाहिए बच्चों, छिद्र की चौड़ाई जो है डी लेस देन वेवलेंथ होना चाहिए, वेवलेंथ से कम होना चाहिए, वेवलेंथ से कम होना चाहिए। मान लीजिए जो वेवलेंथ आ रही है उसका वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य बताए हैं, तरंग दैर्ध्य क्या होता है पिछले वीडियो में भी, तो प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य है, जो लाइट आ रही है उसके तरंग दैर्ध्य से जो स्लिट की चौड़ाई है, जो छिद्र है, वो छोटी होनी चाहिए, वो छोटी होनी चाहिए, तभी विवर्तन की घटना होगी। तो अगला लिखेंगे कि <clears throat> opening of slit should be less than wavelength of light. Opening of slit should be less than wavelength of light. छिद्र की चौड़ाई प्रकाश के तरंग दैर्ध्य से छोटी हो या उसके आसपास होनी चाहिए, छोटी हो या उसके आसपास होनी चाहिए, छोटी हो या उसके आसपास होनी चाहिए। अगला कंसेप्ट बनता है बच्चों कि एक सवाल आता है इस पर कि एक फ्रिंज चौड़ाई से क्वेश्चन पूछता है, उसको समझ लीजिए और इस सूत्र को एग्जाम में पूछ लेता है, इस फॉर्मूला को समझ लीजिए। मान लीजिए दो लाइट आ रही है, दो स्लिट है, एक स्लिट है एस वन एस वन, एक है एस टू एस टू, दो स्लिट है और इनके स्लिटों के बीच की दूरी डी है, स्लिटों के बीच की दूरी कितना है, डी है। छिद्र दो है, छिद्रों के बीच की दूरी डी है। और यहाँ से कैपिटल डी दूरी पर कोई स्क्रीन या पर्दा लगा हुआ है, कोई स्क्रीन या पर्दा लगा हुआ है, स्क्रीन या पर्दा लगा है, दूरी इसको लिखना है डी क्या है, स्लिटों से पर्दे की, ये पर्दा है, पर्दा या स्क्रीन कह सकते हैं, स्क्रीन, स्क्रीन तक की दूरी डी ले लेते हैं, डिस्टेंस, डिस्टेंस और स्लिटों के बीच की दूरी डी दिया रहेगा आपको न्यूमेरिकल में। यहां से लाइट जाता है तो इस पर ना ऐसे फ्रिंज बनते हैं, चमकना, dark dark bright dark bright dark bright, माने एक डार्क होगा डार्क तो एक ब्राइट होगा ब्राइट, दो टाइम के बनता है डार्क ब्राइट डार्क ब्राइट। तो जो ये फ्री डार्क ब्राइट जो सिंबल बनता है ना उसे फ्रिंज कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, फ्रिंज। इस पर्दे पर जब विवर्तन की घटना होगी, यहाँ से लाइट देगी, आगे पर्दा रखेंगे तो पर्दे पर डार्क ब्राइट डार्क ब्राइट चीज की माने इमेज बनेगी, कुछ डार्क कुछ ब्राइट, तो उसको कहते हैं फ्रिंज। क्या कहते हैं, फ्रिंज, फ्रिंज, उसको फ्रिंज कहते हैं। तो इस फ्रिंज की चौड़ाई पूछ लेता है आपके एग्जाम में, फ्रिंज की चौड़ाई, तो width of fringe, width of fringe, Width of fringe, fringe fringe की चौड़ाई, चौड़ाई तो इसको डब्ल्यू से सूचित करते हैं। तो डब्ल्यू बराबर सूत्र होता है बच्चों D lambda by D, D lambda by D, capital D lambda by D, इसी से आपका न्यूमेरिकल बन जाएगा। फ्रिंज की चौड़ाई पूछे तो। अब अब कैपिटल डी क्या है, यहाँ से यहाँ तक दूरी दिया रहेगा कि स्लिट से या पर्दे के बीच की दूरी डी है तो यहाँ रख लीजिएगा। और जो लाइट आ रही है, मान लीजिए यहाँ से लाइट आएगी जो स्लिटों से जा करके उस पर फ्रिंज बनाती है, लाइट आएगी यहाँ से, उस लाइट का वेवलेंथ दिया रहेगा, तरंग दैर्ध्य एंगस्ट्रॉम में या मीटर में होता है उसका यूनिट, वो यहाँ लिख लीजिएगा। और स्लिटों के बीच की दूरी दिया रहेगा, यहाँ लिख लीजिएगा, तो फ्रिंज चौड़ाई आ जाएगा आपका, फ्रिंज चौड़ाई आ जाएगा। अब इससे क्वेश्चन क्या पूछता है, इस पर न्यूमेरिकल बनता है। और इससे क्वेश्चन क्या पूछेगा, देखिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि यदि पर्दे के बीच की दूरी बढ़ा दिया जाए, डी बढ़ा दिया जाए, यदि पर्दे के बीच की दूरी बढ़ा दिया जाए तो फ्रिंज चौड़ाई क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ऊपर तीर का मतलब बढ़ जाएगी क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। डी बढ़ाने पर फ्रिंज चौड़ाई बढ़ता है। तरंग दैर्ध्य बढ़ाने पर अगर ज्यादा वेवलेंथ का लाइट डालेंगे तो फ्रिंज चौड़ाई क्या होगी, ज्यादा होगी। अगर स्लिटों के बीच की दूरी घटा दिया जाए, माने कम कर दिया जाए, नीचे का मतलब कम, तो फ्रिंज चौड़ाई ज़्यादा होगी। अगर इसको बढ़ा दिया जाए तो कम होगी, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर डी बढ़ा दिया जाए तो फ्रिंज चौड़ाई क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन इससे थ्योरी के बनते हैं। तो आज के लिए इतना है। ऐसे कंसेप्ट और ट्रिक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाए, पूरा कंसेप्ट और ट्रिक भरा हुआ है, वहां से पढ़े और फाइनल सिलेक्शन।